अंतरास्टे महिला दिवस नजदीक आ रहा है अंतरास्टे महिला दिवस देश भर में महिलाओं के सम्मान में मनाया जाता है और महिलाओं को स्वस्त रहने की सलहा दी जाती है वैसे तो महिला अपना बहुत ध्यान रखती है महिलाएं साथी साथ अपने परिवार का भी ध्यान रखती है लेकिन कई बार ऐसा होता है कि महिलाएं अपने परिवार का ध्यान रखते रखते खुद का ध्यान नहीं रखती है वैसे तो दुनिया भर की महिला क्या कुछ नहीं कर रही है कंदे से कंदा मिला कर या ये कहे कि पुर्षों से आगे जा रही है फाइटर जट से लेकर पानी के जहाश तक चलाने से लेकर और दूसी तरफ हाउस मेकर से लेकर और साशन करने से लेकर महिला सर्वो परी है और भारत के अगर हम बात करें तो भारत में सबसे बड़े समधारिक पद पर एक महिला ही विराजमान है लेकिन सबसे ज़ादा जरूरी है कि हम एस वुमेंस टे महिलाओं को जागरुक करें अपनी सेहत को लेकर यह बहुत ज़ादा जरूरी है आज इतनी भागदार भरी जिंदगी में महिलाएं जो हैं कामकाजी भी हो गई हैं महिलाएं जो एक घर भी समालती है बच्चे भी देखती है और तो और कुछ महिलाएं ऐसी है जो की जरनता का ख्याल भी रखती है जैसे कि जो महिला पुलिस में है जो महिला प्रशासनिक अमले में है तो उन महिलाओं को अपना और जादा ध्यान रखने के जरूरत है हाला कि ध्यान तो हर किसी को रखना है माहिलाओं को भी और लड़कियों को भी तो ज़रूरी है कि अपने स्वास्त का ध्यान सबसे ज़्यादा रखे देखे सेहत को दुरस रखना सब के लिए प्रायर्टी होती है लेकिन परिवार की दे भागदर में अपनी सेहत को हम थोड़ा सरदर्द हो रहा है थोड़ा सही तो वो टापा है ठीक है चल जाएगा लेकिन चलेगा लहीं आपको समझने की जरूत है क्योंकि स्टुडिस कहीं कहीं आपको चेता रही हैं कि भई दूसरों को अप लोग इतना समय देती हैं दूसरों की शंदा करती हैं तो अपना भी थोड़ा सा खयाल रखने में कोई भी कमी नहीं होनी चाहिए अपना धोड़ा-सा समय निकाले और अपना ध्यान जरूर करें, रूटीन चेक अप जरूर कराएं देखे, महलाओं के हेल्थ मर्दों के अपेक्षा ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होती है, ये किसी से छिपा नहीं है इसलिए सेहत मन रहने के लिए महलाओं को अपनी बॉडी की ज़्यादा केर करने की जरूरत होती है इमोशन तो होते हैं, उनके अंदर इमोशनली हो बहुत जल्दी, कई न कई प्रभावित होती हैं लेकिन बिमारियों से भी ग्रसित हो जाती है ऐसी कई बिमारियां हैं जिनकी चरपेट में महलाएं जादा आती है तो चलिए आज उनके बारे में आपको बताते हैं कि महलाएं सबसे जादा किन बिमारियों का शिकार हो जाती है महिलाओं में सबसे ज़ादा होने वाली बिमारियां breast cancer सबसे उपर आता है breast cancer के बारे में हम लोग आजकल बहुत पढ़ रहे हैं बहुत सारे cases आ रहे हैं और कुछ महिलाओं जागरुक भी हुई है लेकिन आज भी बड़े पैमाले पर महिलाओं ऐसी है जो इसको लेकर जागरुक नहीं है हम यह नहीं के रहें कि आपको knowledge नहीं है आपको knowledge है लेकिन क्या परोटीन टेक अप कराती है यह ज़रूरी है breast cancer महिलाओं को होने वाली सबसे बड़ी और गंभीर बिमारियों में से एक है भारत के बात करें तो यहां महिलाओं में breast cancer के मामले अब बहुत ज़्यादा तेजी के साथ सामने आ रही है खबरों की माने और अध्यन की माने तो भारत के महिनाओं को होने वाले breast cancer के मावलों में सबसे जादा यानि की 25% से जादा मावले breast cancer के होते हैं इससे बचाव के लिए जरूरी है कि 30 साल के बाद महिनाओं को साल में कम से कम दो बार breast cancer के जार्ज के लिए mammography test कराना चाहिए इससे आपको ये पता चलता रहेगा कि आप ठीक है और आपका breast हो है वो पूरी तरह से स्वस्त है और आने वाले सेवे में इसकी जाज होनी चाहिए और आगे भी आपको करवानी चाहिए यह निकि आप एक ही बार जाज करा ले और फिर आराम से बैठ जाए साल में कमजगम दो बार टेस्ट ज़रूर कराए एनीमिया सबसे आम बिमारी और सबसे ज़्यादा यही मैलाओं को होता है सामानली बिमारी हैं लेकिन ये बिमारी भी पुर्शों की अपेक्षा मैलाओं को ज़्यादा शिकार बनाती है अनीमिया में शरीर में हिमोगलोबिन की कमी हो जाती है आप डॉक्टर्स के पास जाती होंगी बहुत सारी मैलाई ऐसी है तो डॉक्टर्स कहते होंगी कि खून की कमी है अब खून की कमी रहेकर आप लोग कुछ दिन तो अपना ख्याल रहते हैं फिर ठीक है चली खून की कमी है थोड़ी बहुत है हो जाएगी पुरी हलका सा लो फील होगा लेकिन ऐसा नहीं आप समझे इससे आपको बहुत सारी परेशानी हो सकती है परिवार करियर की विरस्ता के बीच अपनी खास देखभाल आप नहीं करती है सही डाइट भी नहीं ले विजनाइटिस यहां पर ध्यान देना बहुत जादा ज़रूरी है महिलाए अकसर विजनाइटिस रोग से परिशान रहती है इस बिमारी में वजाइना में इंफेक्शन हो जाता है खुजली जलन और समान्य स्राव होनी लगता है बैक्टिरियल इंफेक्शन और हाईजीन क कमी के साथ यहां संचारित रोगों के चलते भी विजनाइटिस होने का रस्क बढ़ जाता है इसलिए संबन में समय समय पर जाच जरूर करवानी चाहिए ताकि आपका वजाइना जो है वो हेल्दी रहे सर्वाइकल कैंसर सर्वाइकल कैंसर की महिलाओं को ज्यादा होने वा होता है लेकिन महिलाएं इस बारे में जान नहीं पाती है बहुत कम ऐसा होता है कि महिलाएं इसको जान पाती है या बहुत हाई लेवल पे अगर आप बहुत जादा रूटीन चेक अप कराती है तब क्योंकि इसके लक्षर इतने जादा कॉम्लिकेटेड होते हैं कि आप सबब बन जाता है भारत में अक्सर ऐसे मामले देखे गए हैं जहां मैलाएं अपने स्वास के पती लापरवा होकर बढ़ते वजन को इग्णोर करती हैं यू तो मोटापा माइनाओ कुछो दोनों को परिशान करता है लेकिन पिछली कुछ स्टॉडी केती हैं कि मैलाएं 30-40 स साल के उमर के बाद इसकी चपेट में तेजी से आती हैं तो अपने आपको हेल्दी रखिए एक्सरसाइज जरूर करें आप योगा का सहारा भी ले सकती है डाइट का खयार रखना बहुत जादा जरूरी है आप बहुत खूबसूरत है लेकिन अपने स्वास्त को खूबसू झाल भी लेकिना और बहुत